अस्ते किसान भाईयों, आज हम मक्का खेत में यह दिखाने जा रहे हैं कि कुछ किसान जो है एक बार तमनी करता है और उसके बाद पांस दिन, दस, च्छ दिन के बाद फिर मिट्टी चरहता है तो उसमें खर्च कुछ बढ़ जाता है ऐसे तो मक्का का जर जो है वह बहुत फैल जाता है और जंगल अगर हलका मलका रहे यानि पहले जो मक्का लगाने के समय में जो खाद के साथ में खरपतवार मावने वाला जो दबाई दिया जाता है उसके बाद खर्च बहुत काम होता है यही देखे इसमें खर जो है बहुत काम है और अब इसमें पांस दिन के बाद जो है यही बार में मिट्टी चरह दिया जाएगा तमनी उमनी का कोई जरूरी नहीं है इससे यही होगा कि आपका खर्च बचेगा और एक ही बार में दोनों काम हो जाता है उससे कोई दिकत नहीं है कि हम तमनी नहीं किये तो फसल कम होगा वह बात नहीं हर पतवाल मालने वाला पाउडर अगर आप खाद में मिला के ही जुताई के समय में दे देते हैं तो आपका जो है एक खर्च बच जाएगा छोटा में ही उसको निट्टी चरह दिया जाए और उसमें पानी छोड़ दिया जाए तो आपका मक मका जो है इल्ड भी बहुत अच्छा दे रहा है तो आपका खर्च भी बच जाएगा और एक ही बार में खाद उत दे कर मिट्टी अगर चरह देते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा ऐसे किशान का अपना-पना सोच होता है लेकिन यह तो हम अनुभव किये हैं अगर आप सम अच्छान को यही कहें है कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को भी लाइक कीजिएगा इसी तरह हम बहुत तरह का खिती का अन्भव दिखाते रहेंगे